दोस्तों नमस्का एस्टर जोबलाइन में आप सभी का स्वागत है SSGD कोने स्टेबल भरती परिक्षा की आंसर की तो दोस्तों जारी हो चुकी है लेकिन रिजल्ट डेट से जुड़ी बड़ी खबर निकल की आ रही है आपका रिजल्ट कब जारी किया जाए गया SSGD कोने स्टेबल भरती परिक्षा 16 नमबर से 15 दिसंबर 2020 तकाय जित करवाए गई इस भरती परिक्षा के लिए आंसर की जारी कर दी गई है और SSC द्वारा विद्यार्थियों को आंसर की पर आपत्ती दर्ज कराने के लिए 31 दिसंबर तक का समय दिया गया है जिसमें विद्यार्थी परतेक आपत्ती के लिए 100 रुपे का चार्ज देकर आपत्ती दर्ज करवा सकता है उमिद्वार को पने आंसर की चेक करने के लिए SSC की ओफिशल साइट में लोगिन करना होगा चले दोस्तों अब रिजल्ट से जो बड़ी अपडेट है वो देख लीजिए यहां बताया गया आंसर की जारी होने के पसाथ सभी उमिद्वार रिजल्ट का इंजार कर रहे हैं ऐसे में खबर निकल करा रही है कि जीडी कोन स्टेबल भरती परिक्षया का रिजल्ट फरवरी के पहले सप्ता है में जारी किया जा सकता है तो दोस्तों SSC जीडी भरती परिक्षया का जो आपका रिजल्ट है वो फरवरी के पहले सप्ता है में जारी हो सकता है फिनिचेजान करेदीगी है रिजल्ट में कटोफ मार्क्स के साथ साथ फिजिकल के लिए पास विद्यार्थियों के लिष्ट भी जारी की जाएगी ठीक है तो दोस्तो SSEGD भरती का result आपका फरवरी में आ सकता है पहले सबता है तक यानि कि फिलाल आपको एक महीने तक का इंतजार result के लिए दोस्तो answer की के बाद में अब करना होगा एक महीने बाद आपका result जारिक किया जा सकता है बहुत बड़ी ख़बर दोस्तो आप सभी के लिए तो दोस्तो आपकी कटोफ क्या जा सकती है उसके लिए expected कटोफ का वीडियो जल्द ही आ रहा है बहुत बड़े सरवके साथ में बिल्कुल सटी कटोफ आपको पहले ही दोस्तो पता चल जाएगी ठीक है दोस्तो आप सभी के लिए को खास इनफोर्मेशन गर बेठे आपने क किसी भी गोवर्मेंट जोब एक्जाम की बिल्कुल फ्री में त्यारी कर सकते हो। हमने अनेकडमी के उपर आपके लिए बिल्कुल फ्री लाइव क्लासेज डेली शुरू करके रखी हैं। तो हमने अनेकडमी की प्रोफाइल को फॉलो कर लीजे लिंक डिस्किप्शन में हैं। और दोस्तों अनेकडमी के उपर 29 दिसंबर से टोप एजुकेटर के टोप बैच से स्टार्ट हो रहे हैं एससी एक्जाम्स के लिए। तो इनमें भी आप जाके जोइन कर सकते हैं। थैंक्यू जाहिंद वंदिमात्रम।